सब्सक्राइब करे हमारी चेनल ज्यान सरिता को और बेल आइकॉन दबाए हमारे वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए करकुलहा देवी मंदिर गोरगपुर से 20 किलोमेटर की दूरी पर तथा 4-4 से 5 किलोमेटर की दूरी पर स्थित हैं करकुलहा देवी मंदिर हिंदू भक्तों के लिए प्रमुखदार मिग स्थल हैं ये मंदिर अपनी दो विशेशताओं के कारण काफी प्रशिद हैं पहला इस मंदिर से जुड़ा क्रांतिकारी बाबु बंधु सिंख का इतिहास ये बात एक 1857 के प्रथम स्पतंत्रता संग्राम से पहले की है इस इलाके में जंगल हुआ करता था यहां से सिगुरा नदी होकर गुजरती थी इस जंगल में डुम्री रियासत के बाबु बंधु सिंख रहा करती थे नदी के तच पर तरकुल, तार, के पेड़ के नीचे पिंजिया स्थापित कर वे देवी के उपास ना किया करती थे करकुल हा देवी बाबु बंधु से केष्ट देवी थी उन दिनों हर भारती का खून अंग्रेजों के जुल्म की कहानिया सुन-सुन कर खोड़ उठता था जब बंधु सिंख बड़े हुए तो उनके दिल में भी अंग्रेजों के खलाफ फाग जलने लगी बंधु सिंख गुरिल्ला लडाए में माहिर थे इसलिए जब भी कोई अंग्रेज उस जंगल से गुजरता बंधु सिंख उसको माच कर उसका सर काट कर देवी मा के चरणों में समर्पित कर देते पहले तो अंग्रेज यही समझते रहे कि उनके सिपाही जंगल में जाकर लापता हो जा रहे हैं लेकिन धीरे धीरे उन्हें भी पता लग गया कि अंग्रेज सिपाही बंधु सिंख के शिकार हो रहे हैं अंग्रेजों ने उनकी तलाश में जंगल का पकूना को न चान मारा लेकिन बंधु सिंग उनके हाथ में आये इलाके के एक व्यवसाई के मुख बिरी के चलते बंधु सिंग अंग्रेजों के हथे चड़ गए अंग्रेजों ने उन्हें गिरफतार कर अदालत में पेश किया जहां उन्हें फासी की सजा सुनाई गए 12 अगस्त 1857 को गोरापुल में अली नगर चोराहा पर सार्वजनिक रूप से फासी पर लटकाया गया बताया जाता है कि अंग्रेजों ने उन्हें छे बार फासी पर चड़ाने के कोशिश की लेकिन वे सफल नहीं हुए इसके बाद बंधु सिंग ने स्वयम देवी मा का ध्यान करते हुए मननत मांगी की मा उन्हें जाने दे कहते हैं कई बंधु सीह की प्रातना देवी ने सुनली और साथवी बार में अंग्रेजों ने फासी पर चड़ाने में सफल हो गए अमर शही बंधु सिंग को सम्मानित करने के लिए यहां एक समारक भी बना है दूसरी विशेष्टा यहां मिलने वाला मर्जन बाठी का प्रसाद यह देश का इकलोता मंदिर हैं जहां प्रसाद के रूप में मर्ठन दिया जाता है बंधु सिंग ने अंग्रेजो की सिर चड़ा के जो बली की परंपरा शुरू करी थी वो आज भी यहां चालो है अब यहां पर बकरे की बली चड़ाई जाती है उसके बाद बकरे की मान्स को मीटी के बर्तनों में पका कर प्रसाद के रूप में बाठी भी दी जाती है वैसे तो पुराने समय में देवी के कई मंदिरों में बली की परमपरा थी लेकिन समय के साथ साथ लगबक सभी जगह से ये परमपरा बंद कर दी गए लेकिन तरकुलहा देवी के मंदिर में ये अब भी चालू है हाला इस पर अब काफी विवाद है और इसे बंद कराने के ल जगे जगे घंटिया पंधी दे चाएगी यहां पर सुमवार और शुक्रवार के दिन काफी भीर रहती है अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एवं शेयर जरूर करें आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके जरूर बताए यदि आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो और भी नए और दिल्चस्क वीडियो देखने के लिए जल्द ही सब्सक्राइब करें